जनपत उतरकासी बढ़कोर तैसिल के पिंड की गाउं में आग लगने से एक तीन मंजला मकान जलकर खाक हो गया है। अस्तानिया लोगों का कहना है कि सरकार को परधान मंत्रे आवाश योजना के तहत इनको घर देने चाहिए। जिसके करण कोई जनहानी नहीं हुई लेकिन जो बिसन आग आग ने आग रोप लिया तो इसमें बुझाने का परियास तो किया गया था लेकिन जो आग थी उसने विक्राल रूप ले लिया था जिसके बाद आग पर काबू नहीं पाया गया और तीनों मकान जो हैं वो जलकर खाक हो गए चलिए आए सुनते हैं एक बार जो पीडित हैं उनका क्या कहना है और जो अस्तानिया लोग है वो क्या मांग कर रहे हैं आग जले होई उससे की में प्रवा रखने वच्छा कि लिए झाली नहीं रहने लिए विस्तार पुछने ही में क्या करूं जू आपके छाय साइद आपके देना किसे दे दो ने तो मैं क्या करना है बस यह आपकी इच्छा जैसे कि आप सब विजित हैं जो कल घीडशेत्र के ग्रामसवा पिंटकी में आग जने हुई उससे पिंटकी में एक ती मंजीना मकान जो था तो पूरी तर आग में जलकर खाक हो गया और इस मकान में जो तीन परिवार नहीं थे तो पूरी तर से मैं उत्राकर्ण सरकाल और उत्रकासी जिल्ला दिकारी महदे से हाथ जो अनुरोद करता हूं कि आप प्रतकाल इस परिवार को रहने के लिए प्रदानमिंत्री आवास योज़ा के माध्यम से इन तीनों परिवारों को आवास की सुम्धात लग दिकराने की प्रात्मिकता के साथ ही आवकान देने की किरपा करेंगे और अनया जो वी आवसेक्ति कि उचित सायोग्रासी है या इस परिवार को जो अनुधान कर सकते हैं अत्रशिग्र करने की किरपा करेंगे और अन्या खित्र के जनपरदे निदियों, सासन पर सासन और परबुद जीवियों जो लोग इस दुक्य गड़ी में इस परिवार की मलज करना चाहते हैं, उनसे भी मेरा हाद उड़कर मैं गुहार लगा रहा हूं कि आप आएं और इस दुक्य गड़ी में इस परिवार के साथ हो और इस परिवार को गओं के साथ और समाज के साथ उटने बैटने लाए गया आग पहाडों में अक्सर जो फायर सर्विस है वो उपलब्द नहीं होती है जिसके कारण जो घर है वो जलता जाता है और लोग देखते रहते हैं क्योंकि लोगों के पास कोई option नहीं होता है कि वो इस आग पर काव पाया सके जो पानी की मातरा है वो इस उतने परचूर म मातरा में नहीं होता है कि आग पर काव पाया जा सके आप देख सकते हैं कि जो परिवार है उन्होंने अपने पूरी जमा पूंजी से यह घर बनाया था हर किसी का एक सपना होता अपना घर बनाना लेकिन जब घर इस तरह उनके आँकों के सामने जले तो दुख कि इससे